मेट्रो टाइम न्यूस पर आने वाली नई नई वीडियोज को देखने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकों के बटन को प्रेस करना हरगेज न भूलिए आज हम आपको बर्याजम यूरोप और शुमाली अमरीका के दर्मयान वाकिये हैरत अंगेज जजीरे पर ले चलेंगे जहां कुदरत के बेश्मार खुबसूरत नजारे तो देखने को मिलते ही हैं लेकिन इसके साथ साथ आपको कुदरत का नजाम कुछ अलग ही नजराता है इसलिए ये जजीरा किसी और ही दुनिया का हिस्सा मालूम होता है हम बात कर रहे हैं यूरोप मुलक आइसलैंड की जहां दिन और रात का कोई खास तसवर ही नहीं यहां आप रात के तीन बज़े भी सुरज को देख सकते हैं आखर ऐसा क्यूं है यहां आसमान पर कौन कौन जी इंतहाई खुबसूरत और पुर इस्रार रोश्टिया नजराती है यहां की लोगों का तर्जे जिन्दगी कैसा है और मशूर टीवी सीरीज गेम अफ त्रॉंस का इस जजीरे से क्या तालुक है यह सब आज हम इस वीडियो में जानेंगे महले वकू और तारीख आइसलैंड का ज्यादा तर हिस्सा एटलैंटिक ओशन यानि बहरे ओक्यानूस जबके कुछ हिस्सा आर्टिक ओशन यानि बहरे मुझमित शुमाली में है इस मुकाम पर शुमाली अमरीका, यूर्पियन और एशियाई अर्जियाती प्लेट्स यानि टक्टॉनिक प्लेट्स आपस में मिलती है यही वज़ा है कि आइसलैंड पर बहुत सारे आतश विशा, पहार और ग्लेशियर्स और गीजर्स यानि गरम पानी के चश्वे हैं इसलिए इस जजीरे को दी लैंड ओफ आइस एंड फायर भी कहते हैं जिगराफिया यातवार से यह जजीरा, यॉरप और शुमाली अमरीका दोनों बर्याजमों का हिस्सा है आइसलैंड का मगरब हिस्सा शुमाली अमरीकी प्लेट जबके मश्र के हिस्सा यॉर्शियन प्लेट के उपर वाकिया है इन दोनों प्लेट्स के दरमयान वक्त के साथ साथ गैप में हर साल तकरीबन दो सेंटी मीटर इजाफा हो रहा है इस जजीरे के हमसाय मुमालिक में ग्रेन लैंड, सकॉर्ट लैंड और नौर्वेश शामिल है आइसलेंड का दारुल हकोमत रेका जोक है और इसका सबसे बड़ा शेहर भी यही है आइसलेंड को दुनिया के इन मुमालिक में से एक समझा जाता है जहां इनसानी अबादी बहुत देर से शुरू हुई थी इसे नौर्वेश के महंजूओं ने दर्याफ्त किया और यहां सबसे पहले रहाइश रिख्तियार करने वाला श्रक्स भी नौर्वेश का ही बशेंदा था इसके बाद नौर्वेश और आईरलाइन के बहुत से गुलाम और महाजरीन यहां आकर अबाद होना शुरू हो गए कहा जाता है कि दुनिया की सबसे पहली पारलिमान का क्याम भी इसी जजीरे पर अमल में आया था तब तक यह जजीरा एक अज़ाद रिया सकता लेकिन कुछ अर्सा बाद यह जजीरा नौर्वे के कंडरोल में आ गया था 19 सदी में आईसलेंड डैनमार्क के कबजे में आ गया और फिर दूसरी जंगे अजीम में डैनमार्क और आईसलेंड के तालुकात खराब हुए और साथ ही बरतानवी फोजों ने आईसलेंड के दारुल रिकूमत पर भी कबजा कर लिया आखिर कार 17 जून 1994 को आईसलेंड को एक अलग मुल्क का दिर्जा मिल गया सर्द जंग के दुरान अमरीका और आईसलेंड का एक मौाहिदा हुआ और अमरीका ने स्वेट यूनियन से आईसलेंड के दिफा का जिमा लिया आईसलेंड दुनिया के खुबसूरत तरीन जजीरों में से एक है रगबे के लिहास से ये दुनिया का 18 वां और यूरप का दूसरा बड़ा जजीरा है इसका रगबा एक लाग से तीस हजार मुरबा किलोमीटर के लगबग है अबादी भी तकरीबन तीन लाग सतर हजार है आईसलेंड का ज़्याद दर हिस्सा घास के सरसब्स मिदानों पर मुश्तमिल है जबके कुल रगबे का तकरीबन 11 फीसद हिस्सा ग्लेशर से घिरा हुआ है इस खुबसुरत मुल्क में इतनी ज़्यादा आपशारे मौजूद हैं कि इन सब आपशारों को नाम नहीं दिया जा सकता इसलिए बेशुमार आपशारे ऐसे हैं जिनका कोई नाम ही नहीं यहां साठ से जाएट छोटी बड़ी जीले भी मौजूद हैं जो इस जजिरे के कुदरती हुसर में मजीद इजाफा करती हैं यहां के बेशुमार उंचे उंचे पहाड भी देखने वालों को अपने सहर में जगर लेते हैं आइसलैंड के सबसे बड़े उंचे पहाड की उंचाई 6900 फुट है अपने महले वकू के वज़ा से यहां का मौसम भी खुशगवार रहता है अब तक यहां का सबसे ज़्यादा दरजह रारत 30.5 डिगरी और सबसे कम मनफी 38 डिगरी सेंटिगरेट रिकॉर्ड किया गया है अक्तूबर से जनवरी तक यहां शदीद बरफ बारी होती है इस ज़्यादे की गर्मिया भी हमारे मुल्क पाकिस्तान की गर्मियों की निस्बत ठंडी होती है और आम तोर पर दरजह रारत 25 डिगरी सेंटिगरेट के करीब ही रहता है सब्दियों में बरफ बारी के बाद घास के मेदान बरफ तले दब जाते है यही वज़ा है कि मकबूल तरीन टेलिविजन सीरीज दी गेम आफ तरॉंस के बहुत सारे सीजन्स इसी जजीरे पर फिलमाए गए थे इस जजीरे में नौर्थ आफ दी वाल का दिखाया जाने वाला सारा हिस्सा दरासल आइसलैंड में ही था इसी तरह इसी सीजन्स में दिखाये जाने वाली बरफ की कई सो फिट उंची दिवार के सीजन्स आइसलैंड के एक ग्लेशिर पर ही शूट किये के थे इसके इलावा भी इस जजीरे के बहुत ऐसे मकामात हैं जिन को आपने दी गेम आफ तरॉंस में देखा हुआ है आपने इस सीजन्स में एक इनतहाई दिल्चस्प किरदार दी माउंटन को देखा होगा ये दिरसल पॉनेच साथ फूट हाइड के आइसलैंडिक एकलीड हाफ्थोर जूलिस बर्ड जोनसन और दुनिया के ताकतवर तरीन इनसान यानी वर्ल्ड स्ट्रॉंगेस्ट का मकाबला भी दीद चुके हैं और कई बार वो इसी मकाबले में रन अरब भी रह चुके हैं आइसलैंड पर बहुत से जानवर भी पाये जाते हैं इनके खसूसियात यहां क्याब औ हवा की वज़े से जरा मुक्तलिफ हैं आइसलैंड के गोड़े आम गोड़ों के निजबत कद में चोटे होते हैं यहां कई तरह की मचलिया बाए जाती हैं इस जजीरे पर वेल मचली की तकरीबन 20 से जाएद इकसाम मौजूद है यहां सफेद लूमरी यानि आर्टिक लूमरी भी पाय जाती है लेकिन दल्चस्प बात यह है कि यहां भेड़िये पैंगूइन और पॉलर बेर्ज नहीं पाय जाते आइसलैंड को आइस एंड फायर भी कहा जाता है इसकी वज़ाई है कि यहां बहुत से ग्लेशिर्स भी पाय जाते हैं और बहुत सारे वॉल्केनोस भी यहीं मौजूद है यहां आतिश फिशानी एक मामूल का अमल है यहां की लोगों को इसकी आदत हो चुकी है एक अन्दाजे के मताबक हर चार साल बात आइसलैंड पर एक बड़ी आतिश फिशानी जरूर होती है पिछले दस हजार सालों में कुर्य अर्थ पर जितने भी आतिश फिशान ने कुल लावा उगला है इसका तकरीबन एक तहाई लावा सिर्फ आइसलैंड के आतिश फिशान पहारों ने ही उगला है बात सौर्सिस के मताबक आज से 8600 साल कबल इस जिजीरे के वस्त में वाकिया एक आतिश फिशान पहार जिसका नाम बारदर बंगा है में ऐसी जबरदस आतिश फिशान ने हुई कि इसके नतीजे में पहार ने जो लावा उगला वो बहकर 100 किलो मीटर दूर तक पहुंच गया था इसे पिछले 10,000 सालों में लार्जिस लावा फिशान पहारों माना जाता है इन्ही वाल केनोस की वज़ा से आइसलेंड पर ब्लैक स्रेंड बीचिस यानी सियारेट वाले साहिल भी वजूद में आ गए जो देखने वालों को हैरान करकर रख देते हैं यहां 200 के करीब आतिश फिशान पहार है यहां का सबसे एक्टिव आतिश फिशान काटला है जिसकी उन्चाए तक्रीब पांच हजार फुट है सन 1100 के बाद यह आतिश फिशान अब तक कम असकम 20 बार उबल चुका है आइसलेंड गीजर्ज यानि गरम पानी के चश्मों और वाल केनोस से जियो थर्मल एनरजी भी बैदा करता है क्या आइसलेंड के दिन और रात मुखतलिफ हैं? अगर आपका कभी आइसलेंड जाना हो और आपको रात 3 बज़े आसमान पर सूरज दिखाई दे तो आपने गिवराना बिलकुल भी नहीं है आइसलेंड पर दरहसल गरमियों में सूरज मुकमल तोर पर गरूब होता ही नहीं है यानि ये कहले के रात ही नहीं होती दिन ही रहता है गरमी के महीने में यानि मई से अगस्त तक के दिनों में यहां 3 बज़े से सूरज दिखाई देता है इन महीनों में पूरा दिन दिन कहीं समा रहता है बामुश्किल 3 घंटों के लिए सूरज गरूब होता है और इस दोरान भी आसमान पर रोशनिया बिखरी रहती है जबके दिसंबर से मार्च के दोरान यानि सरदी के महीनों में यहां दिन बहुत छोटा होता है और सिर्फ चार से पांच घंटे ही यानि सुभा ग्यारा से तीन बज़े तक ही रोशनि रहती है और पिर अंधेरा चाह जाता है दिन और रात का ये फर्क दरसल आइसलेंड के जोगराफिया पोजिशन के वजा से है ये आर्टिक सर्कल यानि दाइरा कुतब शुमाली के जनूबी तरफ वाक्या है और शुमाली और मगरबी दोनों निस्फ कुर्णों का हिस्सा है हर साल गर्मियों में शुमाली निस्फ कुर्णा सुरच की तरफ सरक जाता है और सर्दियों में दूसरा निस्फ कुर्रा सूर्ज से दूर हो जाता है इसलिए यहां दिन और रात के दुराने मुख्तलिफ होते हैं नॉर्डन लाइट्स आप में नॉर्डन लाइट्स के बारे में जरूर सुन रखा होगा या फिर इसकी तस्वीर या वीडियो तो जरूर देखी होगी यह सब्स रंग की खुबसूरत रोशनिया दरसल कुद्रत का एक ऐसा शाकार है जब एक खास तरहां के पार्टिकल जमीन की मगनेटिक फील्ड के साथ रियाक्ट करते हैं यह रोशनिया खारिज होती है यह खुबसूरत नजारा अब आइसलेंड में सितंबर से एपरिल के महीनों में देख सकते हैं नौर्दिन लाइस्ट, नौर्वेग, ग्रीन लैंड, स्कॉट लैंड और चंद और दिगर ममालिक में दिखाए देती है तहजीब और सकाफत आइसलेंड में वाइकिंग्ज यानी आठवी सदी के समंदी ढाकों और महिंजों से जुड़े किस्से कहानिया बहुत मशूर है बहुत से लोग इन कहानियों को सच मांते हैं यहां के रिसम रिवाज भी इन ही वाइकिंग्ज से जा मिलती है इसी तरहां यहां रात को चमकने वाले सूरश के बारे में भी बहुत से कदीम आयास अराइयां मौजूद है बाश लोगों का मानना है कि जब रात को सूरश चमकता है तो इस दुरान गाय इनसानों का रुप धार लेती है आइसलेंड में जिनात परियों और बोनों और जाइंट से भी बहुत सी कहानिया जुड़ी हुई है इन लोगों के नजदीक बोने आज भी इस जजीरे के कुछ आलाकों में पाय जाते हैं यह लोर्थरीन चर्च है यहां की 82 फीसेद अबादी के पास इसी चर्च की रुपनियत है कुछ रोमन कैथलिक चर्च की पैरवी भी करते हैं और बाज अफराद किसी भी मजभब से तालुक नहीं रखते हैं यहां कई दिल्चस्प तहवार भी मनाया जाते हैं साल में एक दफ़ा एक दिन बीवियों के नाम और एक दिन शोहरों के नाम भी मनाया जाता है अगस्त के शुरू में यहां तीन दिन की छुटी मनाई जाती है इस दुरान यह लोग यहां पार्टी करते हैं और खुब खाना खाते हैं आइसलेंड के मर्द अपने लंबे कद और ताकत की वदा से बहुत मशूर हैं यहां जिसमानी ताकत का मझारा करने के लिए स्ट्रॉंगेस्ट मैन कमपटेशन के नाम से बहुत से मकाबले भी होते हैं जिन में सबसे मशूर मकाबले 186 किलो ग्राम का एक पत्थर किसी शखस को उठाना होता है जो यह शखस मकाबलत जीत जाया यानि काम्याबी से इस पत्थर को उठा ले इसे स्ट्रॉंगेस्ट मैन का लकब दिया जाता है गेम ओफ त्रॉंस के हाफ थोर्ड यूलिस जॉनसन अब तक 10 बार की मकाबलत जीत सुके हैं खाने में आइसलैंड में मचली, मटन और दूद की मस्नुवात मशूर है लोग सहत मन हैं तेरा की घुरसवारी फुट बाल और बासकेट बाल यहां के मकबूल खेल है आइसलैंड दुनिया का चौथा खुश तरीन मुल्क माना जाता है वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू के मताबक फीकस डीजी पी एतिबार से आइसलैंड 2022 में दुनिया के मुमालिक में पंदेवे नमबर पर है सबसे ज़्यादा राइटर्स आइसलैंड में पाय जाते हैं यानि यहां का हर देस में से एक शक्स लिखारी या राइटर है यानि रिपोर्टर्स के मताबक सबसे ज़्यादा किताबे भी यहीं के लोग पढ़ते हैं दीकर दिल्चस्ट मालुमात जरा गोर करें तो आइसलैंड के जंडे में तीन रंग है सफेद रंग, ग्लेशिर्ज, सुर्ख रंग, आतिश फिशा और नीला रंग, आस्मान को जाहिर करता है यहां वजिर आजम हकूमत और सदर रियासत का सरवरा होता है आइसलैंड नेटो कारकुन भी है, अलबता यूरोपी यूनियन कारकुन भी है यह नेटो का वाहिद रोकर मुल्क है, जिसकी अपनी कोई बकाइदा फोज नहीं आइसलैंड में सांप मुक्तलिफ एक्साम की कीरे मकोरे, यहां तक के मच्छर भी नहीं पाय जाते यहां रेलवेयर ट्रेन का सिस्टम भी नहीं है, यहां आइसलैंडिक जबान बोली जाती है और यहां की लोगों को आइसलैंडर्स भी कहा जाता है इस जजीरे की बोली में बहुत से अलफाज ऐसे हैं जिनके लिए अंग्रेजी जबान में कोई लवज ही नहीं आपको इस खुब्सूरत जजीरे आइसलैंड के बारे में जानकर कैसा लगा और क्या आपका दू चाहता है कि आप आइसलैंड विजिट करें तो नाजरीन उमीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक अलाने के बाना